हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये फोर्थ अप्रैल से लेकर टेंथ अप्रैल तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और मैं अभी आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप पर्सनल सेशन बुक कराना चाहते हैं या फिर किसी भी चीज़ के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि कुछ लोगों का मुझे इंस्टा पे मैसेज आया, मैम हम आपको कॉल करना चाह रहे हैं, आपका नंबर नहीं मिल रहा है। और हो सकता है कि जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है। लेकिन अगर आप व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज करेंगे तो डेफिनेटली आपको जवाब मिलेगा और आप अपना पर्सनल सेशन भी बुक करा सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए जेमिनीज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ten of cups and accelerated motion. और देखिए ये कार्ड्स को अगर मैं ओवरऑल देखूं तो इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में एक हैप्पीनेस की बात करते हैं, एक जॉय की बात करते हैं, स्पीड की बात करते हैं, कहीं ग्रोथ प्रोग्रेस की भी बात करते हैं। और स्पेसिफिकली देखें तो किसी चीज़ पे अगर आप बहुत टाइम से काम कर रहे थे, आप उसको कंप्लीट करना चाह रहे थे, तो उसी से ही रिलेटेड बहुत तेज़ी से आप काम करते हुए दिख रहे हैं। और कहीं देखिए एक कंप्लीशन आ रहा है या फिर आप एक कंप्लीशन लाना चाह रहे हैं। और जो भी आपके लव्ड वंस हैं, क्लोज वंस हैं, फैमिली मेम्बर्स हैं, उनकी तरफ से एक सपोर्टिव, एक कोऑपरेटिव एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। यहाँ पे कुछ लोगों के लिए पर्सनल फैमिली हो सकती है, कुछ लोगों के लिए प्रोफेशनल फैमिली हो सकती है, क्योंकि देखिए जो भी लोग हमारे साथ काम करते हैं, हमारे लिए काम करते हैं, वो एक फैमिली जैसे ही बन जाते हैं। और उनके साथ इस वीक अपना रिलेशनशिप, अपना बॉन्ड या तो आप स्ट्रॉन्ग करना चाह रहे हैं या फिर आपका रिलेशनशिप बॉन्ड उनके साथ स्ट्रॉन्ग हो रहा है। और कहीं देखिए जो भी काम आप कर रहे हैं आप उसको बहुत एंजॉय कर रहे हैं, एक सेटिस्फेक्शन मिलती हुई दिख रही है। क्योंकि कितनी बारी देखिए क्या होता है ना, हमें फाइनेंशियल गेन होता है, हमें मटेरियलिस्टिक गेन होता है, और कितनी बारी देखिए पैसों से रिलेटेड उतना फ़ायदा नहीं हो रहा होता है, लेकिन हम उसको बहुत एंजॉय कर रहे होते हैं।
कहीं इमोशनल सेटिस्फेक्शन ज़्यादा होती है उस काम से हमें, और इस वीक कहीं एक इमोशनल सेटिस्फेक्शन, अगेन एक हैप्पीनेस, जॉय ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी आप बहुत स्पीड से आगे बढ़ना चाह रहे हैं। यहाँ पे कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि इस वीक आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर ट्रैवल कर रहे हैं, नहीं तो अदरवाइज़ भी देखिए फिर से मैं कहूँगी एक तेज़ी आती हुई दिख रही है, आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं या फिर आप आगे बढ़ रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the sun and emotional withdrawal. तो देखिए ये दोनों ही कार्ड्स एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज की बात करते हैं। जहां सन का कार्ड एक हैप्पीनेस, एक जॉय की बात करता है, वहीं इमोशनल विड्रॉयल का कार्ड कहीं इमोशनली लो फील करने की बात करता है। और देखिए दोनों कार्ड्स को कंबाइन करें तो सरफेस लेवल के लिए बहुत एक हैप्पीनेस, बहुत एक जॉय, बहुत एक ब्यूटीफुल एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर एक कंफ्यूजन था तो बहुत ज़बरदस्त एक क्लैरिटी आती हुई दिख रही है, एक कॉन्फिडेंस आपके मन में आता हुआ दिख रहा है, एक नई बिगनिंग या तो आप करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। और देखिए फिर से मैं कहूँगी, अगर आप एफर्ट कर रहे थे किसी चीज़ के लिए, मेहनत कर रहे थे, तो एक सक्सेस, एक विक्ट्री भी आपको मिलता हुआ दिख रहा है, एक एप्रिसिएशन, एक रिकग्निशन भी देखिए ओवरऑल ही आपको अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस से मिलता हुआ दिख रहा है। लेकिन फिर भी देखिए डीपर लेवल के लिए इमोशनल विड्रॉल का कार्ड कहता है कि या तो आप मन ही मन चीज़ों से विड्रॉ कर रहे हैं, किसी चीज़ को आप let go करना चाह रहे हैं, और कहीं देखिए आप अगेन मैं कहूँगी हंड्रेड परसेंट नहीं फील कर रहे हैं। कभी-कभी होता है ना, हमें ऐसे लगता है कि सब कुछ ठीक-ठाक है, सब कुछ बहुत बढ़िया है, लेकिन कोई भी चीज़ वो हैप्पीनेस, वो जॉय नहीं दे पा रही है, कहीं मन उचाट सा हो गया है। और फिर से देखिए सरफेस लेवल पे बहुत अच्छी चीज़ें होने के बावजूद भी मन ही मन कहीं आप ऐसा ही फील करते हुए दिख रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए डिटैच का कार्ड है, और देखिए ये कार्ड बहुत ही क्लियरली जो भी इश्यूज हो रहे हैं उनका एक सोल्यूशन दे रहा है। ये कार्ड कहता है कि हो सकता है आप किसी चीज़ से बहुत अटैच हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा you know आप क्लिंग कर रहे हैं उस चीज़ को, और ये देखिए थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ लोगों के लिए कोई आदत हो सकती है, कुछ लोगों के लिए कोई बिहेवियर हो सकता है, कुछ लोगों के लिए कोई जगह हो सकती है, कुछ लोगों के लिए कोई इंसान, कोई रिलेशनशिप या फिर कोई भी चीज़ हो सकती है जिसके साथ आप बहुत एक अटैचमेंट महसूस कर रहे हैं। और इसीलिए देखिए सरफेस लेवल के लिए बहुत कुछ अच्छा होने के बावजूद भी कहीं आप इमोशनली हंड्रेड परसेंट नहीं फील कर रहे हैं, तो थोड़ा सा एक डिटैचमेंट लाने की ज़रूरत है। जो चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं उनको let go करने की ज़रूरत है, उनको रिलीज़ करने की ज़रूरत है। और अगर ऐसा आप कर पाएंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप काफ़ी बेहतर कर पाएंगे। एंड चक्रा से आप लोगों के लिए क्राउन चक्रा का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि ऑल शेड्स ऑफ पिंक या फिर वॉयलेट आप लोगों के लिए इस वीक लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। और देखिए दूसरी बात क्राउन चक्रा का कार्ड कहता है कि अगर आप स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस में अपने आप को इन्वॉल्व करेंगे, मंत्रा चांटिंग करेंगे, तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप और बेहतर कर पाएंगे, अपने लिए कहीं you know और एक सेटिस्फेक्शन जॉय आप ला पाएंगे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।